उन्होंने कहा है दस लाख नौकरिया दी जाएगा इतना बड़ा मुद्दा हर एक प्रिहार का नौजवान पर दिलिकरा जल्बे जो उमीद थी जो ख्वाइश थी आज उसको हम लोग साथ मिल करके बुड़ा खुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशु आज का दिन है जसने आजादी का दिन है पूरा देश हर सुलास के साथ स्वतंतरता दिवश मना रहा है आज जसने आजादी के मौके पर प्रधान मंतिर नरेंद्र मोदी ने जहां दिल्ली में लाल किले पर जंडा तोलन करने के बाद पूरे देश को संबोधित किया वहीं दुसरी ओर बिहार के मुक्यमंतर ने दीश कुमार ने पटना के ग बिहार के इवाओं को बड़ी सौगात दे दी है देखें सियम नितीश कुमार ने जंडा तुलन के बाद गांधी मैदान से बरा एलान किया है उस दौरान तेजस्वी यादो भी उनके साथ मौजूद दिखें मंच पर ही तेजस्वी और तिजपरताब भी थे सियम नितीश इस ने कहा कि 10 लाख रोजगार की तो बात हैं ही 10 लाख सरकारी नौकरी के अलावे बिहार में 10 लाख और रोजगार देंगे लेकिन इसके बाद तेजस्वी यादो क्या कुछ करें ज़र आपको सुनवाते हैं उन्होंने कहा है कि 10 लाख नौकरिया दी जाएगा और इसके बीस लाख भी किया जाएगा इतना बरा मुद्दा जो अफसल मुद्दा है आप लोग इस पे क्यों भी पहस करते हैं उस पे क्यों में चर्चा करते हैं आज हर एक पिहार का नौजवान जो उम्मीद थी जो ख्वाइश थी आज उसको हम लोग ताथ मिल करके बुड़ा ख़र हैं चार-पार दिम से कहार किया जो अवह से बढ़ा आज हो क्या हो तरह प्रहाएगा जो है नौजवान तो बिहार के उप्मुख्य मंत्री तेजस्वी परशाद यादों को आप सुन रहे थे आज जहां पूरा दिए तेजस जसने आजादी का तिवहार मना रहा है बिहार के इवाओं के लिए एक बड़ी सवधात इस मौके पर बिहार के मुख्य मंद्रे नितीश कुमार ने देने का एलान किया है देखे, सेम नितीश ने कहा है कि दस लाख रोजगार तो हम देंगे, बिहार के इवाओं को सरकारी नौकरी तो देंगे, लेकिन दस लाख रोजगार और देंगे, अनि कुल बीस लाख नौकरी और रोजगार की बात मुख्य मंदरी नितीश कुमार कर रहे हैं, फिलाला कि मुड़गा चाज़ मारी ए act